हेलो स्टूडेंट्स, हम ऑलरेडी जान चुके हैं कि अकाउंट्स तीन टाइप के होते हैं। बेसिकली हमने अभी तक ट्रेडिशनल अप्रोच के हिसाब से ही जाना है कि अकाउंट्स कितने टाइप के होते हैं। तो उसके हिसाब से अकाउंट्स तीन टाइप के होते हैं, पर्सनल, रियल एंड नॉमिनल। ठीक, आज हम इस टॉपिक से थोड़ा आगे चलेंगे और इसका जो अल्टीमेट एम है ये सब बताने का, वो आज हम अचीव करने की कोशिश करेंगे। वो जो कोशिश होगी वो क्या है, हमें क्या अचीव करना है? हमें अल्टीमेटली अचीव करना है कि इन अकाउंट्स के अंदर, इन कैटेगरीज के अंदर जो अकाउंट्स होते हैं उन अकाउंट्स के आगे हम डेबिट या क्रेडिट कैसे लिखते हैं, किन रूल्स को बेस लेकर लिखते हैं, कौन सी फाउंडेशंस हमको पता होनी चाहिए, कौन-कौन से रूल्स हमको पता होने चाहिए जिनको बेस मानकर हम इन अकाउंट्स के आगे डेबिट या क्रेडिट वर्ड यूज़ करते हैं। ठीक है ना। तो आज का जो हमारा टॉपिक है rules of debit and credit. ठीक, ये अल्टीमेट रूल है, ये करना आ गया तो समझो अकाउंट में आपने आज बहुत बड़ा एक स्टेप रख लिया। लेकिन इसको जानने से पहले हमें ये बात जाननी पड़ेगी कि डेबिट और क्रेडिट, ये जो डेबिट और क्रेडिट है, ठीक, ये रखे जाते हैं इस बेसिस पर कि अकाउंट्स के अंदर मूवमेंट कैसा हो रहा है। मूवमेंट, वो अकाउंट किस टाइप का मूवमेंट ले रहा है, ठीक है, वो जो मूवमेंट ले रहा है उसके मूवमेंट की डायरेक्शन क्या है वो हमें जाननी है। और जो मूवमेंट होता है वो तीनों कैटेगरीज में सेम नहीं होता। हर कैटेगरी के अपने अपने मूवमेंट्स हैं। पर्सनल अकाउंट में अलग टाइप के मूवमेंट्स होते हैं, रियल में अलग टाइप के मूवमेंट्स होते हैं और नॉमिनल में अलग टाइप के मूवमेंट्स होते हैं। हमें उन मूवमेंट्स को जानना है और उन मूवमेंट्स की डायरेक्शंस को भी जानना है। जब उन मूवमेंट्स की डायरेक्शन को हम जान जाएंगे तो we can easily find out कि डेबिट और क्रेडिट कौन-कौन से अकाउंट्स हैं। ठीक है, तो पहले हमारा जो ऑब्जेक्टिव होगा ये जानना होगा कि उन अकाउंट्स में मूवमेंट कैसी है। ठीक है, तो इससे rules of debit and credit से पहले we should know movements, direction of direction of movements in accounts, in accounts under डिफरेंट टाइप्स, जो अकाउंट्स अलग अलग टाइप के हैं उनके हिसाब से मूवमेंट किस तरह का होता है, ठीक है। Personal accounts, personal, real, nominal, ये मैंने तीनों टाइप्स जो अब तक सीखे हैं हम लोगों ने उनके नाम लिख दिए। अब तीनों कैटेगरी के मूवमेंट्स मैं बताऊंगा आपको। पर्सनल अकाउंट्स में जो मूवमेंट होता है वो होता है कि मैंने बताया ना कि personal account are related to persons, ठीक। तो हम बेसिकली उसी एक नैरो एग्जांपल को लेंगे, पर्सन कि कोई बंदा है, ठीक है ना, वो हमसे जब डीलिंग करता है, हमारे बिजनेस में जब वो एक डीलिंग करता है, ट्रांजैक्शंस उसके साथ हमारी होती हैं, तो वो किस तरह की होती हैं, either he is giving something और he is receiving something, ठीक है ना। यानी कि या तो वो रिसीवर होता है या वो गिवर होता है। अगर वो हमसे ना तो कुछ ले रहा है ना हमें कुछ दे रहा है, तो उसकी स्टडी हम क्यों करेंगे। मैं उन्हीं की बात कर रहा हूँ जिन लोगों का हमारे बिजनेस से रिलेशन है, पर्सन से रिलेशन है, तो आइदर they are receiver और they are giver. तो इसका मतलब पर्सनल अकाउंट्स में दो तरह का मूवमेंट पॉसिबल है, आइदर they are receiver और they are giver. Real accounts, real accounts में क्या होता है, चीज़ें होती हैं, चीज़ें जैसे कि फर्नीचर। मैंने एग्जाम्पल बहुत सारे दिए थे, मैं अभी फर्नीचर का एग्जाम्पल लूँगा जिससे आपको बहुत अच्छी बात क्लियर होगी। आपकी दुकान में फर्नीचर रखा है, काउंटर रखा है, काउंटर जिसको आप यूज़ करते हैं अपनी दुकान के अंदर, अपने ऑफिस में आप यूज़ कर रहे हैं उसको, ठीक है। अब मैं सोचूं कि ये रिसीवर गिवर वाले जो मोमेंट हैं ये रियल में भी अप्लाई हो जाएंगे, चलो करते हैं। फर्नीचर से मैंने बोला ला भाई दो कुछ, तो will furniture, uh, listen something? नहीं, फर्नीचर तो निर्जीव है, फर्नीचर तो नॉन लिविंग है ना। तो नॉन लिविंग जो चीज़ें होती हैं वो they can, uh, neither receive nor gives anything, ठीक है ना। तो furniture, cash, stock, furniture, uh, furniture तो हो गया, मशीन, बिल्डिंग, ये जो जड़ चीज़ें होती हैं, ठीक है ना, ये हमारे रियल एसेट्स हैं। They can come into our business और they can go out of our business. या तो हम उनको खरीदते हैं, या ये आ रही हैं या ये जा रही है, ठीक है ना। तो रियल एसेट्स के अंदर दो तरह का मूवमेंट होता है। जब इनके अंदर मूवमेंट होता है तो they are coming और they are going, या तो ये आती हैं या ये जाते हैं, ठीक है ना। नॉमिनल का जो मोमेंट है वो इनके डेफिनेशन में था। जब मैं इनके एग्जाम्पल बता रहा था तो इसमें दो ही तरह के एग्जाम्पल थे। मैं आपको मोमेंट की पिक्चर बना के दिखाऊंगा। नॉमिनल में एक तो मोमेंट ये होता है और एक मोमेंट ये होता है। इनका जो मोमेंट होता है ये मोमेंट पर डिपेंड है, ठीक है ना। सैड मोमेंट है या हैप्पी मोमेंट है, वो इनका मोमेंट होता है। सैड मोमेंट कब होगा? जब इनको या तो एक्सपेंसेस होंगे या लॉसेज होंगे। हमारे बिजनेस में अगर लॉसेज या एक्सपेंसेस हो रहे हैं तो नॉमिनल अकाउंट का वो पहला मोमेंट होगा। अगर हमको गेन्स हो रहे हैं या इनकम्स हो रही हैं तो वो दूसरा मोमेंट होगा। तो नॉमिनल में ये वाले दो मोमेंट होते हैं। रियल में कमिंग गोइंग होता है, पर्सनल में रिसीवर गिवर होता है, ठीक है। ये बहुत अच्छे से आप नोट करिए बेटा, ये मोमेंट ही तो बेस बनेंगे डेबिट क्रेडिट का। अब इसके तुरंत बाद हमारा डेबिट और क्रेडिट शुरू हो जाएगा।